सो गाइस, इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को angel one app kaise use kare ये बताने वाला हूँ। यार angel one एक demat account है जिसकी मदद से आप लोग शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, ट्रेडिंग कर सकते हो। अगर आप लोग को म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करनी है तो वो भी आप लोग यहाँ से कर सकते हो। अब इस वीडियो में मैं आप सभी लोग को बताऊंगा कि आप लोग कैसे angel one app का यूज़ करोगे, कैसे आप लोगों को angel one app के अंदर शेयर्स को बाय करना है, कैसे शेयर्स को सेल करना है, ट्रेडिंग कैसे करनी है, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है, डिपॉजिट विड्रॉल कैसे करना है, हर एक चीज़ इस वीडियो में angel one app के बारे में आप सभी लोग को बताने वाला हूँ। अब गाइस, अगर आप लोग भी angel one app को यूज़ करना सीखना चाहते हो तो मेक श्योर इस वीडियो को मिस मत करना, वीडियो को step by step complete watch करना। इस वीडियो में आप सभी लोगों को complete demo angel one app का मिलने वाला है। अब जैसे कि आप लोग angel one app के अंदर आते हो, आप लोग के सामने angel one का होम पेज कुछ इस तरह का यहाँ पर आता है। अब यहाँ पर कैसे क्या होता है सब कुछ आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा। पहले आप लोगों को वर्बली समझना है कि एक्चुअल में angel one app के अंदर आप लोग क्या क्या करते हो। अब angel one app की मदद से आप लोग शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। मतलब इन्वेस्टमेंट का मतलब है कि आपने किसी भी शेयर्स में किसी भी कंपनी में पैसे को डाल दिया एंड आप लोग लॉन्ग टर्म के लिए वेट कर रहे हो, जिसको हम लोग बोलते हैं इक्विटी शेयर्स को बाय करना। अब ये इक्विटी शेयर्स क्या होता है, लॉन्ग टर्म में क्या होता है, ये सब चीज़ें भी शायद आप लोगों को नहीं पता होंगी, तो ये सब भी मैं आप लोगों को डिटेल में बताऊंगा। तो आप लोग angel one app की मदद से इक्विटी में शेयर्स बाय कर सकते हो। इक्विटी शेयर्स को बाय कर लॉन्ग टर्म के लॉन्ग टर्म में अपने पैसे को आप लोग बढ़ा सकते हो। अगर आप लोगों को डेली पैसे कमाने हैं तो आप लोग ट्रेडिंग कर सकते हो। अगर आप लोगों को नॉलेज नहीं है शेयर मार्केट के बारे में तो आप लोग म्यूचुअल फंड में अपने पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हो। अब ये सब कुछ शेयर मार्केट के ऊपर डिपेंड है। अगर आप लोगों को शेयर मार्केट के बारे में सब कुछ पता है, शेयर मार्केट के बारे में आप लोगों को नॉलेज है, तो angel one app की मदद से आप लोग आराम से शेयर मार्केट में पैसे को लगाकर पैसे को अपने बढ़ा सकते हो। अब ये शेयर मार्केट क्या होता है पहले आप लोगों को इस बात को समझना पड़ेगा। शेयर मार्केट का मतलब होता है शेयर बाजार। एक ऐसा बाजार है जहां पर आप लोगों को अलग अलग कंपनीज के शेयर मिलते हैं। आप लोग उन कंपनीज के शेयर्स को बाय कर सकते हो। जैसे जैसे कंपनी ग्रो करेगी वैसे वैसे आपका पैसा ग्रो करेगा। जैसे कि आप लोग रिलायंस कंपनी को जानते हो, मुकेश अंबानी जी की कंपनी के बारे में जानते हो। आप लोग जानते हो कि रेगुलर बेसिस पर मुकेश अंबानी जी की कंपनी एंड मुकेश अंबानी और रिच बनते चले आ रहे हैं और प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं। अब आपको भी रिच बनना है, आपको भी प्रॉफिट अर्न करना है, तो आप लोग भी उनकी कंपनी में पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हो शेयर मार्केट के थ्रू। शेयर मार्केट में आप लोगों को हर एक कंपनी, लगभग हर एक कंपनी, बड़ी बड़ी जितनी भी कंपनियां हैं लिस्ट मिल जाती हैं, आप लोग उनके शेयर्स को बाय कर कर अपने पैसे को उनकी कंपनी में इन्वेस्ट कर सकते हो एंड आपका पैसा कंपनी में लग जाता है। जैसे जैसे कंपनी ग्रो करती है वैसे वैसे आपका कैपिटल बढ़ता है एंड आप लोग को अलग अलग तरीके से प्रॉफिट होता है। अब ये चीज़ होती है शेयर मार्केट में। अब आप लोग यहाँ से उन कंपनीज के शेयर्स को बाय कर सकते हो angel one app की मदद से। एंड अगर आप लोगों को उन कंपनीज के बारे में नहीं पता है तो आप लोगों के लिए एक म्यूचुअल फंड ऑप्शन रहता है। म्यूचुअल फंड क्या होता है इसके बारे में भी हम लोग आगे आगे बात करेंगे।
अब देखो जैसे आप लोग यहाँ पर आओगे, यहीं पर आप लोग को ऊपर एक ऑप्शन मिलता है निफ्टी 50, बैंक निफ्टी, डो जोन्स, ठीक है। उसके बाद आप लोग को all all index and add indices, index का ऑप्शन यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलता है। अब ये जो निफ्टी है, निफ्टी का मतलब ये है निफ्टी 50 में जो इंडिया की टॉप 50 कंपनीज हैं वो आप लोगों को लिस्ट मिल जाती हैं। बैंक निफ्टी में जो इंडिया की टॉप बैंक की कंपनीज है वो लिस्ट मिल जाती हैं। अब ये क्या बताती हैं, आज का मार्केट बताती हैं। शेयर मार्केट की टाइमिंग है, शेयर मार्केट सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट पर ओपन होता है एंड तीन बजकर तीस मिनट पर क्लोज हो जाता है। शेयर मार्केट की ओपनिंग एंड क्लोजिंग की टाइमिंग है। सैटरडे संडे मार्केट क्लोज रहता है, Monday to Friday market open रहता है। जैसे अगर हम लोग देखें तो निफ्टी 50 जो है आज के दिन अभी मार्केट ओपन है, क्योंकि अभी करीबन एक बजे हैं, दोपहर के एक बजे हैं, मंडे के दिन मैं इस वीडियो को शूट कर रहा हूँ, तो आज के दिन मार्केट ओपन है। तो आप लोग देख सकते हो कि आज के दिन जो शेयर मार्केट है ये कितना अप गया, कितना डाउन गया, ये हम लोग निफ्टी 50 बैंक निफ्टी की मदद से जान सकते हैं। अगर निफ्टी ऊपर गए, मतलब कि टॉप इंडिया की जो 50 कंपनीज अगर वो ऊपर गई हैं तो मार्केट आज ऊपर गया है, एंड इंडिया की जो टॉप 50 कंपनीज है वो अगर नीचे गई है तो इसका मतलब मार्केट नीचे गया है। अब जैसे अगर हम लोग देखें तो ओवरऑल मिलाने के बाद जो आज के दिन शेयर मार्केट है ना, ये अभी बराबर पे चल रहा है, ना ऊपर गया ना नीचे गया, zero point zero one percent up गया है बस। बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी में जो है, बैंक निफ्टी का मार्केट भी 0.02% ही अप गया है, तो मतलब कि ठीक है, ऑलमोस्ट सही चल रहा है मार्केट, ना ऊपर गया ना डाउन ना नीचे गया। अब यहीं पर अगर ये नीचे जाता तो ये जो ग्रीन है ये रेड हो जाता। अब यहाँ पर अगर नीचे का एरो बन के आ रहा है इसका मतलब शेयर मार्केट आज के दिन नीचे गया, लेकिन आज के दिन शेयर मार्केट जो है वो ऊपर गया है। तो आप, आप लोग को यहाँ पे ग्रीन सिग्नल मिलेगा, दिखेगा कि हाँ शेयर मार्केट इतने पॉइंट ऊपर गया है प्लस इतने पॉइंट यहाँ पर हुआ है। तो आज के अंदर जो शेयर मार्केट है एक तरीके से न्यूट्रल पर चल रहा है, ये आप लोग ये आप लोग समझ सकते हो इंडाइसेस से। इंडाइसेस से आप लोग पता कर सकते हो कि आज के दिन जो शेयर मार्केट है ऊपर गया या फिर नीचे गया। आप लोगों ने सुना होगा कि आज मार्केट बहुत ऊपर गया, आज मार्केट बहुत नीचे गया, तो वो इसी से पता चलता है। अब उसके बाद नीचे आते हो तो नीचे आप लोग के सामने जो भी आप लोगों ने इन्वेस्टमेंट करी है, स्टॉक्स में जो भी इन्वेस्ट किया है, म्यूचुअल फंड में जो भी इन्वेस्ट किया है, सोवरेन गोल्ड बॉन्ड्स SGBs में जो इन्वेस्ट किया है वो आप लोगों को यहाँ पर दिखता है, बॉन्ड्स में जो इन्वेस्ट किया है वो आप लोगों को यहाँ पर दिखता है। जैसे कि मैंने शेयर्स में इन्वेस्टमेंट करी है, मैंने शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करी थी टू सिक्सटी टू रुपीज़ की, एंड इसमें मेरा जो गेन हुआ है वन ट्वेंटी नाइन रुपीज़ का हुआ है। मतलब कि मेरा जो प्रॉफिट टोटल भी यहाँ पे निकल के आया है वो कितना, टाटा पावर में मैंने इन्वेस्ट किया था, मैंने अपने पैसे को पचास परसेंट से बढ़ाया। अगर मैं यहाँ पर एक लाख रुपए इन्वेस्ट करता तो मेरा पचास हज़ार का प्रॉफिट होगा होता, अगर मैंने एक करोड़ रुपए डाले होते तो मेरा पचास लाख का एक्स्ट्रा प्रॉफिट होता, लेकिन मैं ज़्यादा रुपए नहीं डाले, लेकिन तभी हमारा अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पर हो चुका है। तो ये हमारा यहाँ पर दिख जाता है, जो भी हमारा पोर्टफोलियो वगैरह है सब कुछ हम लोग को यहीं पर देखने को मिल जाता है। अब उसके बाद नीचे आप लोग आते हो तो पॉपुलर जो स्टॉक्स चल रहे हैं जिनको लोग ज़्यादातर बाय कर रहे हैं वो आप लोग को यहाँ पर दिख जाते हैं, ठीक है। ये जो स्टॉक्स है जो आज के टाइम पर पॉपुलर चल रहे हैं, जो न्यूज़ में सेल करे जा रहे हैं या फिर बाय करे जाते हैं, वो आप लोग को यहाँ पर देखने को मिलते हैं। नीचे आप लोग के सामने ऑफर एंड रिवॉर्ड्स का एंड एक रेफर एंड अर्न का ऑप्शन देखने को मिलता है। आप लोग ऐप के अंदर रेफर करके भी अर्निंग कर सकते हो, इसके बारे में अभी हम लोग आगे बात करेंगे। फिर नीचे आप लोग आते हो तो डिस्कवर स्टॉक्स, मतलब कि आज के दिन जो हायर रिटर्न देने वाले स्टॉक्स हैं आप लोग उनको डिस्कवर चेक कर सकते हो। फिर टूल्स मिल जाते हैं काफ़ी सारे, आप लोगों को टूल्स वगैरह चेक कर सकते हो। फिर नीचे आप लोग के सामने दिख जाता है एडवाइजरी दिख जाती है, आप लोगों को इन सब चीज़ों को स्किप करना है। अब यहाँ पे शेयर्स को कैसे बाय करेंगे, कैसे शेयर्स को सेल करेंगे, सबसे मेन चीज़ वो निकल के आती है। फंड कैसे ऐड करेंगे, फंड कैसे विड्रॉ करेंगे, वो भी एक मेन चीज़ हो जाती है।
अब आप लोग को अपने पैसे को ग्रो करना है। देखो, अगर आप लोग अपने बैंक में रुपए को रखते हो तो आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि बैंक में हर दिन पैसा आप लोग का डेप्रिशिएट होता है। अगर आप ये सोच रहे हो कि मैंने दस लाख रुपए कमाए हैं, दस लाख रुपए मैंने बैंक में रखे हैं एंड ये पैसा मेरा सेफ है, अब सेफ सेफ पैसा मेरा ये बैंक में है, मेरे पास इतना रुपए पड़ा हुआ है एंड आज से दस साल बाद इस पैसे का मैं यूज़ करूंगा, आज से दस साल बाद कुछ परचेज करूंगा या फिर दो साल बाद कुछ परचेज करूंगा, तो ये आप लोगों की बहुत ही बड़ी भूल है। क्योंकि एक्चुअल में जो आपने दस लाख रुपए आज अपने बैंक में रखे हुए हैं, ये आज से दस साल बाद उस दस लाख की वैल्यू मात्र दो से तीन लाख रुपए ही या फिर चार पाँच लाख रुपए ही रह जाएगी। ऐसा क्यों? आप लोगों ने इन्फ्लेशन का नाम सुना होगा। अब इन्फ्लेशन क्या होता है? महंगाई। महंगाई का मतलब क्या है? आप लोग जो पैसे अपने बैंक में रखे हो, जैसे कि आपने एक लाख रुपए में बैंक में रखे हैं, अगर आप लोग आज जाओगे मार्केट में उस एक लाख रुपए से कुछ भी परचेज करना है, मैं एग्जांपल लेता हूँ, एक, एक लाख रुपए का अगर आप लोग कुछ भी बाय करते हो, मान लीजिए कि आपने घर के लिए कुछ खाने का सामान बाय किया है या फिर आप लोगों ने कोई कैमरा बाय किया है या फिर कोई लेंस बाय, कुछ भी बाय कर लिया आप लोगों ने एक लाख रुपए का। अब जो आप लोगों ने एक लाख रुपए का जो भी बाय किया है, आज से एक साल बाद अगर आप लोग उसी चीज़ को बाय करने जाओगे तो उस चीज़ का प्राइस जो रहेगा वो पाँच से छः हज़ार या दस हज़ार रुपये से बढ़कर आएगा। उसको हम लोग कहते हैं इन्फ्लेशन। हर साल हर एक प्राइस, हर एक चीज़ की रेट, हर एक चीज़ का रेट बढ़ता रहता है, तो उसको ये इन्फ्लेशन की वजह से होता है। एंड आपका पैसा तो आज एक लाख है, आज से एक साल बाद हम बोलते हैं दो तीन चार परसेंट रिटर्न मिल जाएगा, एफ डी करा लोगे छः परसेंट रिटर्न मिल जाएगा। अगर एफ डी करा लोगे तो पैसा जो रहेगा वो आप लोग का जो महंगाई रहेगी उसको भी बीट नहीं कर पाएगा, अगर हम लोग सही से देखें तो, बल्कि पैसा तब भी आप लोग का डेप्रिशिएट होगा। एंड वहीं पर अगर आप लोग शेयर मार्केट में सही से इन्वेस्टमेंट करते हो तो आप लोग अपने पैसे को सही तरीके से ग्रो कर सकते हो। एंड यहाँ तक कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो शेयर मार्केट में पाँच दस हज़ार रुपये लेकर आए थे एंड करंट टाइम पर उनके पास करोड़ों की नेटवर्थ है। अब ये रियलिटी है। अब एक बात का एक, एक ये भी बात सुन लो कि बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो बहुत ज़्यादा रुपए लेकर आए थे, करोड़ों रुपए लेकर आए थे, लाखों रुपए लेकर आए थे, एंड करंट टाइम पर वो जीरो हैं शेयर मार्केट में। तो ऐसा नहीं है कि भाई पैसा ही कमाओगे, पैसा गवा भी सकते हो अगर आप लोगों ने शेयर मार्केट में सही से काम नहीं किया तो। तो बातों को मेरे ख्याल से आप लोग समझ गए होंगे। अब शेयर्स में आप लोगों को इन्वेस्टमेंट करनी है, आप सबसे पहले डिपॉजिट करना पड़ेगा। डिपॉजिट के लिए आप लोगों को नीचे जो अकाउंट का सेक्शन मिलता है इसके ऊपर आना है। नीचे आप लोगों को चार ऑप्शंस मिलते हैं, home, watch list, portfolio, orders and account. आप लोग अकाउंट पर आना है। अकाउंट पर आने के बाद ऊपर ही आप लोगों को ये ऐड फंड का ऑप्शन मिल जाता है। आप लोग को ऐड फंड पे क्लिक करना है। फिर जितना भी रुपए डिपॉजिट करना चाहते हो उतना अमाउंट आप लोगों को टाइप करना है। मान लीजिए मेरे को दो हज़ार रुपये ऐड करने हैं, मैंने दो हज़ार रुपये लिखे। लिखने के बाद यहाँ पर आप लोग का बैंक आ जाएगा, जिस बैंक से आप लोग पे कर सकते हो। नीचे सारे के सारे पेमेंट के ऑप्शन आ जाएंगे। आप लोग net banking, UPI, Google Pay, PhonePe किसी भी थ्रू से यहाँ पे पेमेंट कर सकते हो। हमेशा एक बात का ध्यान रखना है कि जब आप लोग angel one का अपना अकाउंट क्रिएट करोगे उस टाइम पर जिस नेम से भी आपका अकाउंट बनेगा, जैसे कि आपका नेम साहिल कुमार है, आपका नेम साहिल कुमार है तो आप अपने ही बैंक से पैसे को यहाँ पर ऐड करोगे, साहिल कुमार के ही बैंक से पैसे यहाँ पर ऐड होंगे। अगर आप ये सोच रहे हो कि आपका जो भाई है उसका नाम अरुण कुमार है, अरुण कुमार के बैंक से पैसे को ऐड करोगे तो वो पॉसिबल नहीं है। जिस नेम से डीमैट अकाउंट है ये आपका, जिस नेम से आपका angel one के अंदर अकाउंट है, उसी बैंक से पैसा यहाँ पर ऐड होगा। अब दो हज़ार रुपये हमारे पड़े हुए हैं, इसको हमको यहाँ पर ऐड करना है। हम लोग क्या करते हैं, फोन पे के थ्रू पैसे को ऐड करते हैं। हम लोग क्लिक करेंगे, प्रोसीड टू ऐड फंड पे क्लिक करेंगे एंड हम लोग को ईजिली पेमेंट कर देनी है यहाँ पर। अब हमारे पास दो दो बैंक आ रहे हैं, दो पे, दो बैंक आ रहे हैं जिससे भी हमको पेमेंट करनी है, हम इजीली पेमेंट यहाँ पे कर देंगे। अब हमने अपने बैंक ऑफ इंडिया को सिलेक्ट किया है, हमने बैंक ऑफ इंडिया से दो हज़ार रुपये का पेमेंट कर दिया है। अब देखो हमने अपने उसी बैंक से पेमेंट करी है जिस नाम से हमारा डीमैट अकाउंट है। तो हमारी पेमेंट सक्सेसफुल हो चुकी है, ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो चुका है, अदरवाइज हमारा ट्रांजैक्शन ये फेल हो जाता। और हमारे दो हज़ार रुपये जो है वो यहाँ पर ऐड हो चुके हैं। आप लोग देख सकते हो कि दो हज़ार रुपये हमारे फाइनली angel one app के अंदर ऐड हो चुके हैं। अब इस तरह से आप लोग पैसे को ऐड करोगे, मात्र दस से बीस सेकंड का प्रोसेस है। बीस सेकंड के अंदर आप लोग अपने पैसे को इस डीमैट अकाउंट के अंदर angel one के अंदर ऐड कर सकते हो। अब आपने ऐड कर लिया, अब आप लोगों को शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करनी है। अब यहीं पर आप लोगों को एक वॉच लिस्ट का बटन मिलता है। अब ये वॉच लिस्ट क्या है मैं आप लोगों को पहले ये बताता हूँ, फिर इन्वेस्टमेंट शेयर्स बाय सेल कैसे होंगे वो आप लोगों को बताता हूँ। अब ये वॉच लिस्ट में बेसिकली होता क्या है, वॉच लिस्ट में आप लोग आओगे, यहाँ पर गाइस आप लोगों को अलग अलग चीज़ें मिल जाती हैं। अब जैसे माई वॉच लिस्ट में आप लोग आते हो, ऊपर माई वॉच लिस्ट का ऑप्शन मिलता है, माई वॉच लिस्ट पर क्लिक करो तो ये पेज आ जाएगा। वॉच लिस्ट में क्या होता है कि मान लीजिए अब जैसे कि आप किसी भी कंपनी के शेयर को बाय करो, कंपनी अलग अलग है। जैसे कि हम लोग बात करें मोटर सेक्टर की, वो टाटा मोटर्स हो गया, महिंद्रा हो गया, मारुति सुजुकी हो गई, ये सारे के सारे मोटर कंपनीज हैं। हीरो मोटोकॉर्प हो गया, सारे के सारी मोटर सेक्टर की कंपनियां हैं, बहुत बड़े लेवल पर काम कर रही हैं एंड काफ़ी बड़ी बड़ी मोटर सेक्टर की कंपनियां हैं, बजाज हो गई, तो ये सारी कंपनियां हैं। अब आपको अगर इन्वेस्टमेंट करनी है, आप सोच रहे हो कि मैं मोटर सेक्टर में इन्वेस्टमेंट करता हूँ, अभी ईवी का टाइम आने वाला है, शेयर्स इनके काफ़ी तेज भागेंगे। अब आप ये सोच रहे हो कि मैं बार बार इनके शेयर्स को मतलब एक साथ में एनालाइज कर पाऊँ, आप लोग बार बार जाके सर्च करते हो, देखते हो कि आज के दिन का शेयर का प्राइस अप गया या फिर डाउन गया, ऊपर गया नीचे गया, ये सब क्या होता है सब पता चलेगा। पहले इतनी बातों में ध्यान के समझने की कोशिश करो, ऊपर गया नीचे गया क्या हुआ, अब बार बार चेक करोगे, सर्च करोगे। लेकिन अगर आप लोग ये सोच रहे हो कि मैं एक साथ सभी शेयर्स को देख पाऊँ, तो आप लोग क्या करो, वॉच लिस्ट पर आओ, प्लस पे क्रिएट करो एंड यहाँ पर जो भी आप लोग की वॉच लिस्ट है उस वॉच लिस्ट को क्रिएट करो। वॉच लिस्ट क्रिएट करनी है, क्रिएट पे क्लिक करो एंड यहाँ पर आप लोग की वॉच लिस्ट क्रिएट हो जाएगी। जो जिस भी शेयर्स को आप लोग को ऐड करना है उस शेयर को आप लोग यहाँ पे ऐड कर सकते हो। जैसे कि हम लोग को ऐड करना है शेयर्स को हमने एक बना के रखा था पहले मोटर सेक्टर का, ये यहाँ पे हमारा यहाँ पे ऐड हो चुका है शेयर, चार शेयर हमारे यहाँ पे ऐड हो चुके हैं, Tata power, Tata Motors, Hero MotoCorp, Bajaj auto, ये चार हमने चार शेयर्स को ऐड किया। ये टाटा पावर तो एक अलग कंपनी हो गई, इसको हम लोग हटा भी सकते हैं, हटाना चाहें तो सिलेक्ट करके इसको हम लोग यहाँ से रिमूव कर सकते हैं, डिलीट पे क्लिक कर कर यहाँ पर हम लोग एक साथ अपनी कंपनी के जितने भी शेयर्स हैं उनको ऐड, मतलब अपनी कंपनी मतलब जिस जिस भी जो भी कंपनियां हैं शेयर सारी कंपनीज को यहाँ पर ऐड करो। एंड ऐड करने के बाद आप लोग एक साथ चेक कर सकते हो कि जो शेयर का प्राइस है अप गया या फिर डाउन गया। जैसे कि आज हीरो हीरो मोटोकॉर्प का प्राइस जो है वो फोर्टी थ्री रुपये से बढ़ा है, बजाज ऑटो का प्राइस वन फिफ्टी टू रुपये से बढ़ा है, टाटा मोटर्स का प्राइस जो है वो एक रुपये से घटा है। तो ये यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलता है। तो हाँ, इस तरह से आप लोग अपनी वॉच लिस्ट को क्रिएट कर सकते हो। अब आप लोग किसी भी शेयर्स को बाय करना है, बाय कैसे करोगे? बाय करने के लिए आप सभी लोग को ऊपर ही सर्च का बटन दिखता है, आप लोगों को इस सर्च के बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जिस भी शेयर में आप लोग इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, मैं एक एग्जांपल लेके चल रहा हूँ। देखो मैं आप लोगों से पहले ही कह दे रहा हूँ कि जिस भी शेयर को मैं इस वीडियो में बाय कर रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं जिस भी शेयर को बाय कर रहा हूँ उसको आपको बाय करने की जरूरत है। मैं एग्जाम्पल के पर्पज से इस वीडियो में आप लोग को शेयर बाय करके दिखा रहा हूँ, फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। तो आप लोग को बाय करने की जरूरत नहीं है, आप लोग अपनी रिसर्च से ही बाय करना। मैं एग्जाम्पल के तौर पर आपको दिखाने के लिए बस शेयर्स को बाय कर रहा हूँ। तो जैसे कि यहाँ पर हम लोग किसी भी एक शेयर को लेते हैं, टाटा पावर शेयर को लेते हैं। टाटा पावर एक कंपनी है, ठीक है। अब मान लीजिए कि मेरे को कंपनी अच्छी लगती है, अब ये आपकी अपना ओपिनियन है, मैं अपना बता रहा हूँ, मेरे को कंपनी अच्छी लगती है, मेरे को इसका शेयर बाय करने में आया। आने के बाद ये ऑप्शन आएगा, जैसे आप लोग क्लिक करोगे अब आपको दिखेगा कि ओपन आज के दिन कितने पे हुआ था शेयर, हाई कितना गया, लो कितना गया, क्लोज कितना हुआ, ये दिखेगा। अब क्वांटिटी कितनी बाय हो रही है, कितनी सेल हो रही है, यहाँ पे देखने को मिलता है। आप लोग अगर स्टॉक डिटेल्स पे क्लिक करते हो तो स्टॉक की जितनी भी डिटेल्स रहेंगी वो आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। अगर आप लोग चार्ट पे क्लिक करोगे तो स्टॉक का जो भी चार्ट रहेगा वो यहाँ पर आ जाएगा। आप लोग ऊपर टाइमिंग दे सकते हो, एक मंथ के अंदर जो शेयर का प्राइस है ये करीबन तेईस परसेंट से चौबीस परसेंट से बढ़ा है। मतलब कि आज से एक महीने पहले अगर हमने एक करोड़ रुपए इसके स्टॉक में डाले होते तो आज चौबीस लाख रुपए उस पर और बन गए होते, एक करोड़ चौबीस लाख उसकी वैल्यू हो जाती। अब वहीं पर हम लोग टाइम हटा के इसको कर देते हैं, एक वीक एक मंथ का लगा हुआ है। आप लोग टाइम फ्रेम यहीं से अपना चेंज कर सकते हो, टाइम फ्रेम यहाँ से बदल सकते हो, देख सकते हो, ठीक है। चार्ट पे आने के बाद चार्ट चेक कर सकते हो कि शेयर जो शेयर का प्राइस है कैसे अप जा रहा है, कैसे डाउन जा रहा है, आप लोग यहाँ से चेक कर सकते हो। अब उसके बाद यहीं पर आप लोग बैक आते हो शेयर को बाय करने के लिए। अब अगर आप लोग को न्यूज़ वगैरह देखनी है, टेक्निकल्स में आके, डेरिवेटिव्स में आके, फंडामेंटल्स में आके कंपनी के फंडामेंटल्स चेक कर सकते हो। फंडामेंटल्स का मतलब ये है कि कंपनी कितना रिटर्न दे रही है। एक साल के अंदर कंपनी ने 89.03% का रिटर्न दिया है, सेक्टर रिटर्न 107% का रहा है, मार्केट रिटर्न 27% का रहा है। और उसके अलावा कितने कंपनी का कितना प्रमोटर्स का हिस्सा है, कितना म्यूचुअल फंड का हिस्सा है एंड कितना किसका किसका हिस्सा है, सब आप लोगों को देखने को मिल जाता है। आपने कंपनी चेक करी, कंपनी अच्छी लगी, बाय करना है शेयर्स को। बाय करने के लिए बस बाय का जो बटन दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जितने भी शेयर्स आप लोगों को बाय करने हैं, मान लीजिए कि एक शेयर बाय करना है तो एक लिखो। एक लिखने के बाद यहाँ पर आप लोगों को जो जैसे आपने क्वांटिटी लिखी, उसके बाद जो प्राइस चल रहा है मार्केट प्राइस यहाँ पर देखने को मिल जाता है। अब शेयर मार्केट जब ओपन होगा उसी टाइम पर आप लोग शेयर को बाय कर सकते हो। अगर आप लोग ये सोच रहे हो कि शेयर मार्केट क्लोज हो चुका है, मैं शाम को पाँच बजे शेयर को बाय करूंगा, तो वो पॉसिबल नहीं है। बाय करोगे आपका ऑर्डर पेंडिंग में रहेगा, जब शेयर मार्केट ओपन होगा तभी आप लोगों का जो शेयर रहेगा वो बाय होगा। जो शेयर है यहाँ पर इसका प्राइस जो है वो three ninety two, three ninety three ऐसे चल रहा है। अब शेयर मार्केट जब ओपन है तो शेयर का प्राइस हमेशा ऊपर नीचे ऊपर नीचे मार्केट के हिसाब से होता रहता है। अब आप अगर आप बाय करना चाहते हो शेयर को तो क्वांटिटी लिखो यहाँ पर, लिखने के बाद मार्केट सेलेक्ट है तो बाय पे क्लिक करोगे, मार्केट पे रेट पर ही शेयर बाय हो जाएगा। लेकिन अगर आप लोग ये चाह रहे हो कि जो शेयर है इसकी हमको एक क्वांटिटी बाय करनी है, एक क्वांटिटी बाय करनी है, लेकिन हम लोग ये सोच रहे हैं कि जो शेयर का प्राइस है ये थ्री नाइन्टी टू रुपीज़ का है अभी, लेकिन ये थ्री एटी फाइव पर जाएगा, थ्री एटी फाइव पर जाए तब हम लोग इस शेयर को बाय करें। तो आप लोग एक लिमिट ऑर्डर एग्जीक्यूट कर सकते हो। इसमें क्या होता है, आपने थ्री एटी फाइव रुपीज़ लिखा, बाय पे क्लिक किया, जब भी शेयर का प्राइस आठ रुपये कम होगा, जैसे शेयर का प्राइस आठ रुपये कम होगा, आपका जो शेयर रहेगा बाय हो जाएगा। अब ये डिलीवरी में आप लोगों को लगा के बाय करना है, हमने इंटरडे सेलेक्ट कर रखे थे, डिलीवरी में आप लोगों को लगाना है, जितना भी रुपये आप लोगों को रखना है, मार्केट प्राइस जितना भी रखना है, थ्री एटी रखना है, थ्री एटी रखो, थ्री एटी पे जैसे ही प्राइस आ जाएगा ऑटोमेटिक बाय हो जाएगा। हमको तो मार्केट में बाय करना है तो हमने लिखी है पाँच क्वांटिटी, हमारे पास इतना पैसा भी शायद होगा, पाँच नहीं, हम लोग लेते हैं चार क्वांटिटी, हम लोग फोर क्वांटिटीज को बाय करते हैं। हमने फोर क्वांटिटी लिखा है, चार्जेस आ रहे हैं, चार्जेस पर हम लोग क्लिक करें तो चार्जेस दिख जाएंगे, करीबन एक रुपये सत्तासी पैसे के चार्जेस कटेंगे हमारे अगर हम लोग इस शेयर को बाय करते हैं चार शेयर को। हम लोग बाय पे क्लिक करेंगे, कंफर्म पे क्लिक करेंगे, हमारा जो शेयर है वो यहाँ पर बाय हो चुका है। अब हमको यहीं पर ही यहीं पर हमको प्रॉफिट एंड लॉस जो भी हमारा चलेगा वो दिखना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे हम लोग देखें टोटल लॉस हमारा इतना हो रहा है। अब जैसे शेयर का price up down up down up down होगा, वैसे हमारा यहाँ पे profit profit loss profit loss profit loss हमको यहाँ पे दिखने लगेगा। तो इस तरह से आप लोग शेयर्स को बाय करते हो। अब इस तरह से आप लोग किसी भी कंपनी के शेयर्स को बाय कर सकते हो, जो भी कंपनी अच्छी लगे आपको रिसर्च करो, लगता है कि हाँ कंपनी लॉन्ग टर्म में अच्छा रिटर्न देगी, कंपनी ग्रोथ करेगी, कंपनी ग्रोथ कर रही है अगर तो कैपिटल गेन होगा। कैपिटल गेन कैसे होगा, शेयर का प्राइस बढ़ेगा, इससे आप लोगों को प्रॉफिट होगा। मैंने आज शेयर जो बाय किया है इसका प्राइस है थ्री पॉइंट जो मैंने एवरेज बाय किया था वो करीबन थ्री नाइन्टी टू रुपीज़ के आसपास किया था। अब आज से एक महीने बाद शेयर का प्राइस छः सौ रुपये हो जाएगा अगर, तो हमको प्रॉफिट हो जाएगा। हमने बाय किया था तीन सौ नब्बे पर एंड हो गया छः सौ रुपये प्राइस, तो हमारा दो सौ, ढाई सौ, दो सौ दस रुपये का हमारा प्रॉफिट हो गया। ये चीज़ यहाँ पर होती है। तो शेयर का प्राइस बढ़ेगा उससे प्रॉफिट होगा, साथ में डिविडेंड भी मिलता है जब कंपनी प्रॉफिट अर्न कर दी है। मान लीजिए कंपनी ने एक साल के अंदर एक लाख करोड़ का प्रॉफिट अर्न किया, तो जितने भी शेयर होल्डर हैं सबको प्रॉफिट देती है। उन उसमें से उसमें से जितने शेयर्स लोगों ने बाय करे उस शेयर्स के हिसाब से सबको हिस्सा देती है। यहाँ भाई हमने प्रॉफिट अर्न किया, कंपनी ने अर्न किया, तो आपने पैसा डाला है तो आप एक कंपनी के एक ओनर हुए, एक ओनर हो तो इसलिए आपको भी पैसा मिलेगा। शेयर होल्डर्स का मतलब ये है कि आप भी कंपनी के एक ओनर बन चुके हो। जितने भी पोल्स वगैरह होते हैं सब में आप लोग पार्टिसिपेट वगैरह कर सकते हो। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि हाँ तो कंपनी कितना प्रॉफिट कर रही है, कितना लॉस कर रही है, ऑर्डर्स में देख सकते हो। पोर्टफोलियो पर अगर आप लोग आते हो तो पोर्टफोलियो में जितने भी स्टॉक्स आपने बाय करे, जितने रुपए के बाय करे, उसमें कितना प्रॉफिट हुआ है, कितना लॉस हुआ है, वो आप सभी लोग को यहीं पर देखने को मिलता है। अब जैसे हम लोग आते हैं, आपने इस तरह से शेयर्स को बाय किया। अब मान लीजिए कि आप लोग को शेयर्स को सेल करना है। अब देखो जो भी शेयर आपने बाय करे हैं वो आप लोगों को ऑर्डर में सिर्फ एक दिन तक दिखेंगे। इसके बाद आप लोगों को पोर्टफोलियो पर 24 घंटे बाद जो आप लोगों का शेयर रहेगा वो पोर्टफोलियो में आ जाएगा। पोर्टफोलियो में अगर आ जाता है तो आप लोग को आना है, इसी पे क्लिक कर देना है, जो यहाँ पे है ना इक्विटी, इसी पे क्लिक करोगे सारे सारे शेयर्स आ जाएंगे जिसको आपने बाय किया है। अब एक दो चौबीस घंटे बाद हमको जो शेयर है वो यहाँ पे दिखने लगेगा। मान लीजिए कि मेरे को इसी शेयर को सेल करना है, सेल करने के लिए हम लोग इसके ऊपर क्लिक करेंगे। एग्जिट का एक ऑप्शन दिख रहा है, इस एग्जिट के बटन पर क्लिक करना है। अब अगर आप लोग चौबीस घंटे बाद सेल करने जाओगे तो यहाँ पर आप लोग को सेल का बटन दिखेगा। जैसे यहाँ पर हम लोग उसको सेल करेंगे तो यहाँ पे सेल का बटन दिख रहा है, एंड हम लोग ऑर्डर्स पे आके अगर हम लोग क्लिक करेंगे तो एग्जिट का बटन दिख रहा है। दोनों का मतलब वही है। अब मान लीजिए कि हमको सेल करना है, हम लोग एग्जिट पे क्लिक करेंगे, हम लोग को एग्जिट करना है, अभी हमको एक शेयर को सेल करना है, हम लोग एक क्वांटिटी सेलेक्ट करेंगे। हम लोग मार्केट पे सेल करना चाहते हैं तो मार्केट पे सेलेक्ट करेंगे, या फिर अगर हम लोग ये चाह रहे हैं कि तीन सौ बानबे रुपये करंट प्राइस चल रहा है भाई शेयर का, एंड ये जो शेयर का प्राइस है ना चार सौ रुपये पहुंचे तो ये ऑटोमेटिक सेल हो जाए, तो हम लोग चार सौ सेलेक्ट करेंगे, इस एग्जिट पे क्लिक कर देंगे और जैसे चार सौ का चार सौ प्राइस पहुंचेगा तुरंत ही हमारा एग्जिट हो जाएगा। हम मार्केट पे सेलेक्ट करके वैसे एग्जिट कर देते हैं। प्रोसीड पे क्लिक करेंगे, हमको यहाँ पे सीडीएसएल की पिन वेरीफाई करनी है अपनी। अब इसको करने के बाद इजीली आप लोग सिंगल क्लिक में एग्जिट कर सकते हो। एग्जिट मतलब ये सीडीएसएल का जो सीन है, इसके ऊपर मैंने पहले एक वीडियो बनाई है, वीडियो देख लेना, पता ही होगा शायद आप लोग को। एक ओटीपी आता है फोन पे, डालो एंड सेल पे क्लिक कर दो, आपका शेयर जो रहेगा वो यहाँ पे सेल हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे आप लोग शेयर को सेल करोगे। तो शेयर्स को बाय कैसे करना है, सेल कैसे करना है, डिपॉजिट, विड्रॉल, निफ्टी फिफ्टी क्या होता है, बैंक निफ्टी क्या होता है, शेयर मार्केट क्या है, ऐप कैसे काम करता है, लगभग ये चीज़ें मैंने आप लोग को बता दी हैं। हम लोग अब म्यूचुअल फंड की बात करते हैं तो आप लोग को होम पेज पर आना है। होम पेज पर ही आप लोग को म्यूचुअल फंड का ऑप्शन दिखता है। आप लोग जैसे इसके ऊपर क्लिक करते हो म्यूचुअल फंड का ये पेज यहाँ पर ओपन हो जाता है। म्यूचुअल फंड बेसिकली क्या है, म्यूचुअल फंड म्यूचुअल फंड का मतलब, म्यूचुअल का मतलब होता है एक साथ लेकर एक फंड, ठीक है। मतलब ये एक, एक समूह, मतलब एक ये समझ लो कि जितने भी लोग हैं, जैसे कि हम हैं, आप हैं, आपको शेयर मार्केट के बारे में शायद अभी नहीं पता, हमको पता है ऐसे लाखों लोग हैं जो जॉब कर रहे हैं, जो कुछ कर रहे हैं, उनको पैसे को बढ़ाना है, अपने जो पैसे कमा रहे हैं उसके ऊपर भी रिटर्न अर्न करना है। बट उनके पास टाइम नहीं है कि वो शेयर्स को एनालाइज कर सके, वो रिस्क नहीं लेना चाहते हैं। तो वो लोग क्या कर सकते हैं, जैसे आप लोगों को म्यूचुअल फंड पे आ रहा हो, म्यूचुअल फंड पर आने के बाद बहुत सारे आपको फंड मिल जाते हैं अलग अलग कंपनीज के। उन कंपनीज में एक अलग एक्सपर्ट होता है जो एक्सपर्ट आप लोग के पैसे को इन्वेस्ट करता है और उसको 15-20 साल, 50-60 साल, 30 साल, 40 साल का एक्सपीरियंस होता है, एक्सपीरियंस होल्डर बंदे होते हैं और वो आपके पैसे को इन्वेस्ट करते हैं। और उसको हम लोग फंड मैनेजर बोलते हैं। फंड को मैनेज करते हैं, अलग अलग सेक्टर में आपका पैसा इन्वेस्ट करते हैं। जैसे जैसे कंपनी ग्रो करेगी वैसा पैसा ग्रो होगा एंड कंपनी जो रहती है वो बेस्ट रहती है क्योंकि वो एक्सपर्ट्स होते हैं जो आपके पैसे को शेयर में इन्वेस्ट करते हैं। बस यहाँ पर क्या होता है, ये जो म्यूचुअल फंड की कंपनी रहती है वो कुछ परसेंटेज कुछ कट अपना रखती है, बाकी आप लोग को दे देती है प्रॉफिट। मतलब आपने सौ रुपये कमाए, सौ रुपये आपके पैसों से कमाए गए हैं तो सौ रुपये में से दो तीन तीन चार रुपये कंपनी रखेगी, बाकी सारा पैसा आप लोग को दे देगी। लेकिन आपका पैसा जो रहेगा वो एक्सपर्ट्स के थ्रू इन्वेस्ट किया जाता है। तो ये आप लोग म्यूचुअल फंड से कर सकते हो। देखो इसके ऊपर मैंने एक अलग डेडिकेटेड वीडियो बनाई है, उस वीडियो को देख लेना क्योंकि पहले से ये वीडियो लंबी हो चुकी है। तो इस वीडियो में नहीं, नेक्स्ट वीडियो आप जो मैं बनाई है लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा, देख लेना कैसे आप लोगों को म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करनी है। ट्रेडिंग भी आप लोग यहाँ पे कर सकते हो, ट्रेडिंग के ऊपर भी एक अलग वीडियो बनी हुई है। अब ये जो शेयर मार्केट है ये छोटी चीज़ नहीं है, बहुत बड़ी चीज़ है, समझने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। एक सिंगल वीडियो में सब कुछ कवर कर देना वो पॉसिबल नहीं है। लेकिन angel one app को यूज़ कैसे करना है नॉर्मल मैंने आप लोगों को बता दिया है। यहीं पर होम पे आप लोगों को होम का पेज रुक जाता है, वॉच लिस्ट में आप लोग वॉच लिस्ट क्रिएट कर सकते हो, पोर्टफोलियो में जो शेयर्स आपने इन्वेस्ट कर रखे हैं वो मिल जाते हैं। यहीं पर आप लोग म्यूचुअल फंड की इन्वेस्टमेंट, सोवरेन गोल्ड बॉन्ड्स की इन्वेस्टमेंट, सारे के सारे इन्वेस्टमेंट चेक कर सकते हो। ऑर्डर्स में जो आज के दिन ऑर्डर प्लेस करें वो आप लोग को दिख जाते हैं। अकाउंट से पैसे को ऐड कर सकते हो। विड्रॉ करने के लिए विड्रॉ पे क्लिक करना है। मान लीजिए कि आपने आज दस हज़ार रुपये ऐड करें, आप सोच रहे हो कि मैं पैसे को निकालूं एंड आप, आपने उस पैसे को शेयर मार्केट में नहीं डाला है, तो दो दिन बाद उस पैसे को आप निकाल भी सकते हो ऐड करने के बाद। और उसके अलावा आपने अगर किसी भी शेयर को सेल किया है तो दो दिन बाद ही पैसा आप लोग को विड्रॉवेबल में आएगा, दो दिन बाद ही उस पैसे को आप लोग विड्रॉ कर सकते हो। अमाउंट एंटर करने के बाद ईजिली आप लोग का जो पैसा रहेगा वो यहाँ पे विड्रॉ हो जाएगा। तो गाइस कुछ इस तरह से आप लोगों को शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करनी है, शेयर्स को बाय करना है, शेयर्स को सेल करना है एंड उसके अलावा जितनी भी चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई सब कुछ डिटेल में बताई है। शायद आप लोगों को सब कुछ समझ में आया होगा, आ ही गया होगा। अब कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। बाकी आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे हिट कर लो क्योंकि हम इस चैनल पर आप लोग को ऐसी वीडियोस देते रहते हैं। बाकी आज की इस वीडियो में इतना ही, वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।